हेलो फेंड्स वल्केम बैक टूजले में सिंदुकर सुनिया आपका इस इंट्रेस्टिंग वीडियो में स्वागत करता हूं आज बात करूंगा फ्रिसर एमार के इंटर्व्यू के बारे में हैं 2020 चल लगां आज के दोर में अगर आमको अमार बनना है तो कौन सी कुषटेatarट के लुजड झायने वीडियो जा रहे हैं जहीं। इंट्रेडियो देख रहे हैं कोई बात नई है काम आएंगे questions ठीक है तो कौन से question आपसे question पूछे जा सकते हैं और उसकी preparation आप कैसे करके जाएंगे तो सबसे पहले friend चाहे आप इस profession में जाए या किसी और profession में जाए सबसे important जो चीज़ होती है आपको profession के बारे में पता होना चाहिए तो पहला question आपको हो सकता है पहला question तो वैसे आपसे introduction पूछा जाएगा दिन आपसे questioning start होता है तो सबसे पहला question हो सकता है MR job क्या होता है what is the job of MR MR करता क्या है ठीक है अगर मैं आपसे बिल्कुल label language पूछू तो आपसे इसके label increase करके भी पूछा जा सकता है यह जो question मैं आपको बता रहा हो इन्ही question को थोड़ा गुमा टहला के भी पूछा जा सकता है वह आपकी choice है आपको समझना होगा आपको समझना होगा question क्यों क्यों कि घुमाया जा रहा है वही question है chamber and make the availability of brand nearby to the retail shop और retail chemist यह दो basic काम है पहला काम क्या है अपने product को डॉक्टर को दिखाना बताना अब यह दिखाने और बताने लिए companies क्या करती है booklet provide करती है जिसको visual ad बोला जाता है ठीक है तो visual ad के थुरू क्या करना होता है ब्रेंड को दिखाना होता है दिखाने के बाद अपने ब्रेंड को nearby chemist पर out level कराना होता है ताकि क्या हो इससे क्या होगा जब भी डॉक्टर को अंतर क्या है पहले नंबर में आपको सिर्फ ब्रीफ में इंसर देना है कि डॉक्टर को अपना ब्रेंड बताते हैं ब्रेंड के एडवांटेज करते हैं उसके अपना ब्रेंड कराते हैं लेकिन जैसे इसे कुछिशन अगर आप सो पूछाता था वाटी जॉब प्रोफाइल का भी बड़ी चीज आती है जॉब प्रोफाइल के अंदर इन दोनों चीजों के अलावा आप कैसे करते हैं टार्गेट एचीब्मेंट कैसे हैं रिपोटिंग कैसे करते हैं अपने मैनेजर के साथ का सबसे पहले मेनेजर करता है उसके बात केमिश्प पर सर्वे करता है यह ब्रैंड का लिख रहाőं लिख रहाय किसी आउर का इसे लिखेगा काउंसा लिखेगा मुझे काउंसा ब्रेंड को प्लान करता है कि हर कमपनी के पास 10 शे 15 20 विचा ब्रैंड होते हैं इसमें सब काउ करते हैं सर्वे के बेशिस पर घंडर के अंदर जाते हैं दर कॉछ करना में हम भर नीकलना होता है तभी डायरी के ऊपर एक पोके डाइरी इमारा मेंसा रखता है उसके अंदर कॉल प्लान बना लेता है ठीक है तो डॉक्त के लिए colored प्लान बनाया उसके कोडिंग गया हमने रिमाइंडर प्लेस किया फिर हमने के में इसको पर सर्वे किया सर्वे के बाद भी ब्लॉक्टर से मिलने चले जाते हैं अब मिलने के बाद अपना जो विजुवल एड है ठीक मैं आपको दिखा भी देता हूं विजुलेट कैसा होता ह है ठीक है तो यह देता है इसे से हम ब्रेंड को डिटियल करते है और हम ब्रेंड को अपने प्रेंड को पसकाइब करने के लिए अब यह प्रॉसेस परेंड हम सारी डॉक्टर में रधीक ने होता है इससे क को अपने ब्रैंग के बारें बताते हैं फिर क्मिश के ब्रैन ने क्या बोला दो के मिच को बोल पॉर करा ले लिए बोला है इसन पर ड्रेंगे और कशने नहीं देजा भी हुग शिकशा आप जा है bucks लिए बोला है तो availability इंसे ओर करेंगे लिए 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 नहीं बोला है prescription देने लिए डॉक्टर ने नहीं बोला है उस condition के अंदर क्या होगा हम chemist को इसे ओर करेंगे जब आएगा तो मंगा लेना ठीक है दूसरा question आपका मोबाइल को पर companies आपको mobile reporting software प्रोवाइड करते हैं जिसके अंदर report करना होता है ठीक आपको proper time पर टूर प्लान बेजना होता है अगले महिने में कहां काम करने जाओंगा वो हर महिने के 25 तारिक तक next month का plan company में चल जाता है जब कोई manager काम करने आता हो तो उसके साथ joint working करना बोलते हैं जो है तो मेनेजर साथ वर्किंग करते हैं तो उसमें gift अगरा बाटते हैं input अगरा बाटते हैं samples देते हैं कोई scientific literature होता तो उसको hand over करते हैं ठीक है तो यह और अपनी sales को analyze करते रहते हैं working करते रहते हैं तकि time to time अपने target को achieve कर सके ठीक है तो job profile काफी बड़ा होता है इसके नदर हम सारी चीजे लग बलग बोलते हैं इसके बाद आपसे कुछ से पूछा जा सकता है आप फार्मा में ही क्यों आना चाहते हो क्योंकि अदर भी marketing फील्ड काफी बड़ा फील्ड है आप दूसरी marketing जाना चाहते हैं तो pharma में क्यों आना चाहते हैं तो pharma में दुको आने के चार पांच एडवांटेजिया बहुत सारे एडवांटेज है मैं आपको चार पांच एडवांटेज बता सकते हैं आपकी फार्मा के अंदर जो मारा customer है वो knowledgyful है तो आपसे कोई ग काम कर रहे हैं तो कि प्रोड़क बेचना है कोई भी कस्टमर हो सकता है नमबर का फिक उपर काम करना है 25 कि अगरे बढ़ जाता है कि बार बार उसी को पर काम करना है चौथा अध्यवैंटिज क्या होता है यहां पर आपको personality development के लिए जो है companies बहुत सारी चीज़े जो है करती है activity आप different type के customers handle करते हैं जैसे chemist हो गया, doctor हो गया इससे क्या होता आपका जो overall personality development है आपकी reasoning ability है आपकी understanding, maturity label है वो develop हो जाता है फॉर्थ अकरम बात करें तो यहां पर growth opportunities growth opportunities other field में भी है बट फार्मा के अंदर क्या है multi-label growth opportunities आपने मालीजी आजे MR जोइन किया तो कोई जरूरी नहीं कि आगे भी आप MR ही बने रहा आप manager बन सकते हैं, आप journalism बन सकते हैं आप sales के line में growth करते हुए चले जा सकते हैं लेकिन आपका मन नहीं कर रहा है बात में मन बदल गया sales में बहुत pressure है, बहुत stress नहीं लेना है sales में कौन काम करेगा आप MR के बाद चाहो तो अपना field बदल सकते हो आप MR के बाद ट्रेनिंग में जा सकते हो पढ़ाने वाले में जा सकते हो आपको communication अच्छा है आप international market में जा सकते हैं आपको कोई दूसरा language आता है French आपको आता है, Korean आपको आता है तो उस case में क्या है आप international market के अंदर भी जाहो तो काम करने जा सकते हो country manager बन के जा सकते हो मलती direction यहाँ पे growth करने का opportunities है आपने graduation simple किया हुआ, BA किया हुआ, BICAM किया है, BSC किया है उसके बाद आपने MBA कर लिए, suppose that तो इसके बाद क्या है, आप HR में जा सकते हैं आप accounts के अंदर जा सकते हैं इतना multi direction growth आपको friend किसी भी और job के अंदर नहीं मिलता जो आपको medical representative के job में मिलता है यहां पर क्याना opportunity कैस करना ही होती है तो यह आपका, अगर इस ताप से कुछ कुछा दा तो क्यों आप आना चाहते हो यहां पर आप इस तरह से advantage share करना चाहते है अब कुछा दा सकता जो next question है आपको मैं hire ही क्यों करूँ, आपके पास क्या ऐसी खास बात है ठीक है, क्यों hire करें, market के अंदर बहुत सारे candidate है तो आपको इसमें क्या reply करना है इसका reply बहुत different हो सकता है बट जो मैं आपको suggest कर रहा हूँ, आप इसको try कर सकते है ठीक है, क्यों hire करें तो आप बोलो किसा देखो जो आप दूसरे candidate को hire करोगे उसका मुझे पता नहीं, वो अच्छे से काम करेगा कर नहीं करेगा बट मैं इस field के लिए dedicated हूँ और मैं काफी time से यहां की preparation भी कर रहा हूँ इतना मैं आपको guarantee दे सकता हूँ अगर आप मुझे hire करते हैं तो 100% है, मैं वो काम करूँगा जिस काम के लिए है, मुझे आप fire करेंगे मैं 100% dedicated हूँ company के लिए, ठीक है इसके बाद friend, next question हो सकता है आपके subjects related, मालीज़ आप BA कर क्या है तो हो सकता है, मैं interview ले रहा हूँ कोई बंदा कर BSC कर क्या हूँ, कोई pharmacy कर क्या हूँ क्या है, मेरी subject के नदर hold है तो मैं उससे related question पूछ रहे है तो pharmacist कोई आया, तो what is the pharmacology, pharmacokinetic drug classification, root administration इस type से question पूछे जा सकते हैं तो ऐसे ही आपके subjects related अगर आप मैं ब्या कर कर के आएंगे मैं आपसे general GK को कोई question पूछ सकता हूँ तो आप simple calculation में पूछ सकता हूँ और इसका मुझे Hindi में मतलब बताओ तो कई medical representative को मैंने देखा है कि वो जो resume बनवा के लेके आते हैं खुद तो बनाते नहीं resume वो cyber cafe बनवाते हैं अब उसके अंदर वो कुछ भी लिख देता है जो उसके बाद preset बना होता है वैसे अपना नाम डाला आपके details डाले उस बना के आपको दे दिया अब उसके अंदर English में क्या लिखा वो पता ही नहीं और आपने बहुत चोड़िया कि उसके अंदर लिख दिया मुझे computer आता है अभी जो manager होता है वो तो रोज computer वोपर काम कर रहा है और आपसे एक Excel का फार्मूला पूछ लेगा आप बता ही नहीं पाओगे आपसे वर्ट के बारे में कुछ पूछ लेगा आप नहीं बता पाओगे आपने क्या कि आपको आता है आपने लिख दिया चोड़ोगे लेकिन देखो अगर आपको आता है computer knowledge है उसको specify कर दो अगर आपको MS office आता है अगर उसमें भी आप सिर्फ Excel जानते हैं तो Excel लिखिए सिर्फ दिखाने के लिए मत लिखिए कि आपको computer का बहुत सारा knowledge आता है क्योंकि जो मैनेजर होते हैं फार्मा के अंदर आखासर पर जो सेकंड लाइन थर्ड लाइन मैनेजर है वह computer को उपत बहुत regular काम करते हैं खासर पर MS office में ठीक चाहे PowerPoint presentation हो चाहे word हो चाहे email हो चाहे internet हो या excel हो तो इन सब चीजों में आप बहुत सोच समझ के ही चीज़े डालें या फिर आप डालो अगर आप computer knowledge डाल दे रहो तो आप उसके अंदर mention करतो basic knowledge आप computer and internet वह expertise मिनत सो करो ठीक है क्योंकि मैंने कई बार interview लिया है जो कंप्यूटर के डिगरी लेके आएं उनको भी जब मैंने computer के बारे में पूछा तो भी नहीं बता पाएं यह हाल रहा है इंटर्वियू के अंदर लिख के तो उन्होंने बकायदे वहां लेके आगा है इस चीज को आपको आवाइट करना है जो चीज आप आपको नहीं पता है सिर्फ दिखाने के लिए मत लिखिये रिजियूम के अंदर वह आगा पूछ लेगा तो वहां पर आप फंस जाएंग तो उसको RCPA बोलते हैं RCPA का फुल फॉर्म लिख दो मैं यहां पर नोट कर दे रहा हूं रिटेल केमिश्ट प्रिस्किप्शन आउडिट यह लिख के भी आ रहा है स्क्रीन को पर यहां से नोट कर लो अच्छे तरीके से जान लो ठीक है यह आपसे पूछे जा सकता है अब इसमें हम करते क्या है इसमें बेसिकली क्या करते हैं हम केमिश्ट पर जाते हैं और केमिश्ट को जैसे फ्री टाइम मिलता है जैसे केमिश्ट फ्री होता है तो उसको अपने ब्रैंड के बारे हम पूछते हैं अगर लिखते हैं तो कितना लिखते हैं मेरा नहीं लिखते हैं तो कौन सा brand लिखते हैं, उसकी MRP कितनी है, उसकी उपर scheme क्या आता है, या फिर जो मेरा brand है, इन बाजू वाले doctor के अलवा और कौन कौन लिखता है, अपने brand से लेडर 57 question करके हम एक knowledge gather करते हैं, जिससे मुझा idea हो जाता है, कि जो बाजू में doctor बैठा हुआ है, उसका potential क्या है, और मुझे कौन से brand को बात करना चाहिए, या फिर मेरे brand के लिए और दूसरा potential doctor कौन सा हो सकता, जो दूर कहीं बैठा, जिसके बारे मैं नहीं जानता हूँ, इसको basically friend हम RCPA करते हैं, सर्वे करते हैं, इसी सर्वे के base पे हम call करते हैं, प्रस अपने product का order करता है, केमिश को पर personal order booking, इसको PO भी बोलते हैं, अगर केमिश के पास कोई order generate हो रहा है, कोई बना हुआ है, तो उससे जो है, हम order ले लेते हैं, और अपने wholesaler को दे देते हैं, ताकि वो supply करते, इसके बाद कौन से question पूछा सकता है, इसके आपसे पूछा सकता है, जनल mathematics के question, 10 के साथ 2 free दिया जा चुकी और इसलिए वाला आपने sort out किया होंगे लिया होगा, तो वो वाले आप practice कर लो यहाँ पे, कि कोई market के इंदर scheme देना होता है, तो percentage system आप से पूछा सकता है, general calculation चुकी और इसलिए वाले mathematics से पूछा सकते है, simple differentiation आप से पूछा सकता है, ठीक है, परसेंटेज में कैसे convert किया जाएगा, यह सब पूछा सकता है, interest पूछा सकता है, यह चोटे-चोटे mathematics, बहुत simple, simple, जो हम 7th standard में, 6th standard में पढ़के आते हैं, वो सारे question पूछे जा सकते हैं, ठीक है, इसके अलावा आप से next question जो पूछा सकता है, वो company के बारे पूछा सकता है, मालो आप Pfizer में गय सब्सक्राइब के लिए, sipla में गए हुए, torrent में गए हुए, तो क्या जानते हो आप company के बारे में, company के बारे में आप थोड़ा सा Google से पढ़ लो brief, कि क्या company कब established हुई थी, कितने division है, market के अंदर top brand कौन से है, इन चीजों के आप पढ़ लो, इन चीजों के बारे में थोड यह brand कैसे काम करता है, वो brand कैसे काम करता है, यह जल्दी से आप से नहीं पूछे जागी, हाँ, अगर आप science background बताओगे, तो वहां से आप से subjective question पूछ जा सकता है, anti-biotics क्या होता है, अगर उस division के अंदर है, hormones क्या होता है, ठीक है, sale क्या होता है, enzymes क्या होते है, यह सब पूछे सकता है, आप से salary negotiation के बारे में बात किया सकता है, तो कितना salary हम मांगेंगे, अगर आप फ्रिसर काम करने जा रहा है, तो मैं आपको एक ही चीज़ बोलूगा, पहले आपको जॉब के requirement है, पैसो के requirement नहीं है, पैसा secondary है, अगर आप अच्छे से काम करेंगे, अच्छ फील में काम करने लग जाओंगे, बहुत सारी यहां भर-बर के jobs रहती है, हमेशा ही खाली रहता है, ठीक है, तो बहुत आसानी से आपको बहुत सारे job मिल जाएंगे, ज़रूवत है आपको फील में आके मिहनत से काम करके, अपना एक पहचान बनाने की, यह 8-10 question मैंने आप क्लिए लिखे हुए थे, ठीक है, आप इनको practice कर लीजिए, यह सारे questions जो है, आपको काफी help करेंगे, कुछ medicines का नाम वगरा भी याद रख लीजिएगा, काफी जदा आपको help मिल जाएगी, इसके जाद यह सारे तयार तो कर लिए, vacancy कहां मिलेगी, यह भी एक बड़ा problem है, ठीक, इसके लिए बहुत सारे लोग even that मुझे call भी कर देते हैं, तो please call मत करना यार, क्योंकि जो call वाली service है, वो paid में है, free नहीं है, और उसमें unnecessary मैं disturb होंगा और आपको कोई reply नहीं मिलेगा, तो पांसात तरीके है, vacancy find out करने के, गूगल बे बहुत सारे group है, वहां से देख हैं सबसे बात करिए, interact करने को कोई करिए, अपना regime को hard copy लिए रहिए, कई पर वहां लगा रहता है, बहुत सारे MR के knowledge रहता है, अब क्या है, अब daily daily अगर आप जाएंगे, MR के knowledge में कोई vacancy है तो आपको बता देगा, लेकिन आप एक दिन गए, फिर चार दिन के बाद जा र है, ठीक है, दो घंटे के लिए वहाँ प्रिजेंट रहो, daily जाओ, वेकंसी आपको मिल जाएगा, इसके लिए वाटसप के बहुत सारे MR गूरूप है, महाँ मिल जाएगा, किसी केमिस्ट वाले से परचित है, वहाँ मिल जाएगा, कोई बड़ा डॉक्टर न उसके आप MR का find out कर सकते हैं, ठीक है, और इसके जैसे बहुत सारे informative वीडियो मैंने आप लोगों को बनाया है, अगर आप फिरिसर हैं तो, चैनल के प्लेलिस्ट में जाएगे, और medical representative या MR interview करके एक प्लेलिस्ट है, फोल्डर है, उसके अंदर जाएगे, आपको बहुत सारे वीडियो मिले सकता, 100% है, आप उसको crash, join कर लोगे, qualify कर लोगे, ठीक है, crack कर लोगे, अगर इतने के बाद 200 कुछन देखने के बाद भी आपको समझ में नहीं आ रहा है, आपको problem आ रहा है, कि नहीं सर मुझे समझ में नहीं आ रहा है, जो कुछ अब बता रहा है, मुझे और ज्यादा detail मे आप purchase कर सकते हैं, link मैं description में दे दूँगा, वहाँ पर जाएए, वहाँ से click करके आप purchase कर सकते हैं, मेरे number पर contact कर सकते हैं, तो इसके अंदर मैंने crash course के अंदर videos दिये हुए हैं, plus notes दिये हुए हैं, तो वहाँ detailed way में आप तैयारी कर सकते हैं, और किसी भी interview को बहुत आसानी क के साथ crack कर सकते हैं, ठीक है, चलो, बस इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ मैं आपको, next time, ऐसी किसी interesting वीडियो में, bye